Hello everyone, once again welcome to our YouTube channel Nursing Education. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गवर्नमेंट की एक Permanent Nursing Attendant की वैकेंसी के बारे में। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें, कंप्लीट डिटेल आपको बताएंगे कौन-कौन apply कर सकता है, क्या लास्ट डेट है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ये जो वैकेंसी है एक परमानेंट वैकेंसी है जिसमें अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये यहाँ पर आपकी जो है सैलरी रहने वाली है। यहाँ पर टोटल वैकेंसी की हम बात करेंगे जो कि लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज की ओर से निकाली गई हैं। दोस्तों, यहाँ पर इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो 12 फरवरी 2021 को यहाँ पर जारी हुआ है। देखो, यहाँ पर लिखा है the director Lady Hardinge Medical College and S M T S K hospital New Delhi की ओर से वैकेंसी है। दोस्तों, यहाँ पर रेगुलर बेसिस आप देख सकते हैं। रेगुलर बेसिस मतलब कि ये जो वैकेंसी है बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी रहने वाली है। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ है आपके सामने। अब यहाँ पर दे रखा है नेम ऑफ the post या पे स्केल लेवल, नर्सिंग अटेंडेंट की पोस्ट है जिसमें आपका सैलरी है अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये। अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपकी जो है सैलरी रहने वाली है। तो अच्छी खासी सैलरी है। इसमें जो है टोटल पोस्ट है पैंतीस पोस्ट है, जिसमें एसटी की चार पोस्ट है, ओबीसी की तेरह पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की चौदह और अनरिजर्व की चार पोस्ट है। टोटल कुल मिला के थर्टी फाइव पोस्ट यहाँ पर रहने वाली हैं। एज लिमिट की हम बात करें दोस्तों तो अठारह से सत्ताईस ईयर के कैंडिडेट apply कर सकते हैं। एज में रिलैक्सेशन आगे दे रखा है, वो भी मैं आप बात कर लूँगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात करें तो टेन, जिसने टेंथ मतलब मैट्रिकुलेशन पास किया है apply कर सकते हैं। First aid certificate from central और state government recognise institute and one year experience in hospital work in fifty bedded hospital. तो ये सारी चीज़ें आप यदि एलिजिबल हैं तो आप apply कर सकते हैं। टेंथ पास होना चाहिए, फर्स्ट एड सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर स्टेट को हो या सेंट्रल का, और पचास बेडेड हॉस्पिटल में एक साल का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। ठीक है दोस्तों, अभी बात करेंगे नेक्स्ट आपको किस तरीके से apply करना है। Apply के लिए आपको ये एड्रेस दे रखा है, इस एड्रेस पर विद इन थर्टी डे मतलब बारह तारीख लास्ट डेट है, बारह मार्च, बारह मार्च से पहले पहले आपको जो है इसका आ, सेंड कर देना है। नीचे एक फॉर्मेट दे रखा है, उसको फिल करके कंप्लीट डॉक्यूमेंट अटैच करके। ठीक है फ्रेंड्स, और जो आपकी फ़ीस है वो यहाँ पर लगने वाली है तीन सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए, एस सी एस टी के लिए नहीं है, बाकी सबके लिए फ्री है। ओनली जनरल एंड ओबीसी के लिए यहाँ पर फीस लगने वाली है।
सारे डॉक्यूमेंट आपको सेल्फ अटेस्टेड करने हैं। एज रिलैक्सेशन की बात करें, ओबीसी के लिए तीन साल की छूट दी गई है, पर्सनल डिसेबिलिटी के लिए दस साल और एस सी एस टी पर्सन के लिए विथ डिसेबिलिटी है तो पंद्रह साल यहाँ पर दी गई हैं। विडो वगैरह जो भी है उनके लिए पैंतीस साल तक। तो ये सारी चीज़ें थी इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। कोई भी प्रॉब्लम हो, क्वेरी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही साथ ये पीडीएफ आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। Thank you friends, मिलते हैं और किसी एक ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you guys.